शिवम आइए और पहले चलिए आप ये नीट पर ही बताइए। नीट देखिए ये मुद्दा ऐसा इतना गर्म है कभी ये ठंडा होने वाला है नहीं।
लाइव हो रहे हैं।
बेशक।
तो इसी पर बताइए, कल धर्मेंद्र प्रधान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, आखिरकार आपको इतने दिन क्यों लग गए ये मानने में कि हाँ वाकई नीट में परीक्षा में लीक हुआ है, गड़बड़ी हुई है? पहले आप मान ही नहीं रहे थे और इस्तीफे पर अब जवाब दीजिए, इस्तीफा मांग रहे हैं।
देखिए, लौंडे जी ने कहा कि वो ऐसा है कि इस्तीफे होने चाहिए, केंद्रीय मंत्री का इस्तीफा होना चाहिए, कुछ तो प्रधानमंत्री का भी मांग रहे थे, तमाम इस्तीफे होने चाहिए थे। मैं थोड़ा सा उनको जवाब देना चाहता हूं। एग्जाम पेपर लीक पढ़ सुन ले थोड़ा सा। CBSE class twelfth 2006, all India engineering entrance examination 2007, pre medical test 2008, AIIMS entrance 2012, CBSE class 10 and 12 2014, Maharashtra HSC exam paper leak 2013, Karnataka PUC exam paper leak 2016, Rajasthan university paper leak 2013, Haryana board exam paper leak 2011, Rajasthan public service commission leak paper 2013, Uttar Pradesh technology eligibility test 2011। और नहीं बढ़ना चाहता। राजस्थान में अप्रॉक्सीमेटली 20 से ज्यादा पेपर जो है लीक हो हुए हैं और उसके अलावा अगर मैं और तमाम जगहों की बात करूं तो पेपर लीक होने के बाद कितने इस्तीफे आप लोगों ने किए, कितने प्रधानमंत्री आकर बोले, कितने शिक्षा मंत्री आकर देश के बोले, जरा मुझे जवाब दीजिए। मनमोहन सिंह की एक बाइट दिखाइए जरा किसी भी एग्जाम पर, कोई एक पेपर लीक पर कोई एक बाइट हो, अपने शिक्षा मंत्री कोई एक बाइट और एक सॉरी बताइए। और मैं बताता हूं मेरे देश के शिक्षा मंत्री ने क्या कहा। पहली चीज इन्होंने कहा नहीं नहीं हम तो इस्तीफा करा लेते हैं। प्रदीप ढाका नाम का एक व्यक्ति जो 20 पेपर लीक करवाने के मामले में राजस्थान में माफिया था, उस माफिया ने rahulgandhi जी के साथ कदम ताल करी है भारत जोड़ो यात्रा में, वीडियो डाले घूम रहा है वो अपने सोशल मीडिया पर, उसको बचाने के लिए सलमान खुर्शीद कोर्ट में गए थे और ये यहां पर हमें भाषण देंगे। और अब आता हूं शिक्षा मंत्री जी पर। इस देश के शिक्षा मंत्री ने कल एक इंटरव्यू में कहा कि हां ये मेरी गलती रही कि जैसे ही रिज्यूम मैंने ऑफिस किया चुनाव के तुरंत बाद जो है उसमें कहीं ना कहीं जो फर्स्ट इंफॉर्मेशन मुझे मिली और सारी चीजें मुझे लगी, मैंने आकर ऐसा कहा कि भाई जो आ, पेपर में धांधली नहीं हुई है, मेरी गलती हुई है। मैंने आगे आकर कहा कि कोई भी स्थितियां रही हो, कोई भी चीजें रही हो, हम अब उसको ठीक करने के लिए बिल्कुल पूरे तरीके से तैयार है। पहली जो मेरी स्टेटमेंट रही उसमें मेरी गलती रही। ये एक दूसरे न्यूज़पेपर का, दूसरे news चैनल की रिपोर्ट है और आदरणीय शिक्षा मंत्री जी ने कहा कि भाई हम एनटीए में आमूलचूल परिवर्तन कर रहे हैं, हम इंटरनल जो है एक जांच उसमें high committee, high level committee बैठाएंगे और उसमें जो भी चीजें हैं एक एक को निकालने के लिए तैयार हैं। ठीक है, इसके अलावा अगर मैं बात करूं जहां तक सुधार की बात है, एनटीए की तरफ से पिछले ही साल 1 करोड़ 30 लाख बच्चों का सक्सेसफुल टेस्ट कराया गया। हम उसकी जो उसका रेंज था उसको बढ़ाया, 13 भाषाओं में हम उसको लेकर आए। उसके अलावा अगर हम बात करें तो ग्रामीण स्तर तक हम सेंटर्स लेकर गए। इसके अलावा अगर हम बात करें तो अलग अलग एजेंसीज जिन पेपर्स में यूपीए के दौरान किसी की जबान नहीं खुलती थी, किसी की जो है चेक्स एंड बैलेंसेस तय नहीं होते थे, उसमें हम एंटी पेपर लीक लॉ लेकर आए जिसमें हमने 1 करोड़ रुपए तक का मुआवजा और 10 साल तक की सजा का प्रावधान हमने करके दिया। छोड़ दीजिए इस बात को। इसके अलावा एक और चीज कहना चाहता हूं, इन तमाम सुधारों के बाद और बेहतरी के बाद हम इस बात को सहर्ष स्वीकार करते हैं कि हां 6 से 8 सेंटर्स पर कहीं ना कहीं जरूर ये दिक्कत हुई है और इसको हम सहज स्वीकार करते हुए एक चीज कहना चाहते हैं कि जिस तरीके से हमें कोई भी एग्जाम कैंसिल करने या सीबीआई जांच अनाउंस करने में कोई दिक्कत नहीं है।
मानक
अगर होती तो हम नेट यूजीसी में भी बिल्कुल कर, नहीं करते, हम उस पर भी रिजिड हो जाते। स्टूडेंट से लड़के कोई जीत पाया क्या आज तक इस देश में? सरकार स्टूडेंट बनाता है, चलाता स्टूडेंट है, फिर से चुनकर भेजता है। 2014 में हमें स्टूडेंट ने भेजा, 2019 में हमें स्टूडेंट ने भेजा, 2024 में हमें स्टूडेंट ने भेजा। हाँ, कहीं ना कहीं दिक्कत हुई है, इसको भी ठीक कर देंगे। लेकिन अब सबसे महत्वपूर्ण तस्वीर जो है, ये आपको दिख रहे होंगे tejashwi yadav, उसके बराबर में आपको दिख रहे होंगे प्रीतम सिंह, उसके बराबर में दिख रहे होंगे आपको आ, सिकंदर यादव, और उसके बराबर में आपको दिख रहे होंगे अनुराग यादव। ये जो कार्टेल चल रहा है, जब सत्ता में थे तो नौकरियों के बदले जमीन लूट लेते थे लोगों की, अब सत्ता से बाहर है तो नौकरियों के बदले जो है नौकरी तक मामला ही ना पहुंचे, भर्ती में पेपर में लीक करा दो और पेपर लीक करके पैसे कमा लो। आप मुझे एक चीज बताइए, ये जो सिकंदर यदुवंशी है, ये प्रीतम सिंह का करीबी मित्र है, प्रीतम सिंह tejashwi yadav के पीए हैं, और उनके लिए जिस कमरे में बैठकर पेपर लीक कराया गया उस कमरे को बुक कराया गया दो दिन के लिए tejashwi yadav के पीए द्वारा। tejashwi yadav का पीए, यानी कि आओ हम आपके लिए एक बेहतरीन फाइव स्टार जो है कमरे का इंतजाम करेंगे, वहां पेपर सॉल्व करना। एक जवाब नहीं आया, दो दिन कौन कमरा बुक कराएगा भाई? हमारा ना हो कोई अगर हम चले जाएं तो। ऐसे मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री जब अपने राज्य में बैठकर पेपर लीक कराने लग जाए तो माफ कीजिए सवाल जवाब होगा। और अभी तक कोई जवाब आया नहीं। अभी आज ही पता चला हमारे उप मुख्यमंत्री के साथ एक वीडियो ट्वीट किया, फोटो ट्वीट किया है जिसमें कहा गया है कि ये उप मुख्यमंत्री के साथ जो है अभियुक्त है पेपर लीक मामले का। मैं अभी मानक जी के साथ फोटो खींच के कह दूंगा तो कल से सारी जिम्मेदारी आपकी हो जाएगी क्या? अरे बचकानी हरकतें बंद करिए भाई, जवाब दीजिए।
पर लेकिन हाँ।
और एक और चीज कहना चाहता हूं, थोड़ा समय और दे दीजिए। अगर राजस्थान में पेपर लीक हो तो उसको बचाओ भी कोर्ट में आप, उसको जो है यात्रा में चलाओ भी आप, बिहार में हो तो उसको कमरा भी आप ही दो, उसका रिश्तेदार बनो, उसको सारी चीजें करो, और यहां बैठकर भाषण करो कि हमने तो ऐसा किया, हमने तो ऐसा किया। ये रखा कच्चा चिट्ठा आपका। एक स्टेटमेंट बताइए शिक्षा मंत्री की, क्लियर है जी, हमारी सरकार छात्रों की है, हम छात्रों के हैं और छात्रों ने हमें बनाया है और आगे
मानक जी,
नहीं नहीं, लेकिन शिवम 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 नहीं नहीं शिवम देखिए, जब आप ये कहते हैं ना tejashwi yadav के इसने कर दिया या इसने कर दिया या इसने कर दिया, इसका मतलब अपनी जिम्मेदारी से आप भाग रहे हैं।
भी बनाएंगे, लेकिन लेकिन हम कोई कोताही नहीं बरतेंगे किसी को पनिश करने में। जी ना ना, बिल्कुल नहीं।
भाई जिम्मेदारी किसकी अल्टीमेटली पेपर लीक की या गड़बड़ी की?
हमारी हमारी, मैं फिर कहना चाहता हूं, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं एक लाइन में कहना चाहता हूं, एनटीए की पूरे तरीके से जिम्मेदारी है, पेपर कंडक्ट कराना जिम्मेदारी है, उसको लेकर आगे बढ़ना जिम्मेदारी है, जीरो एरर के साथ पेपर हो यह जिम्मेदारी हमारी है।
सिस्टम की, एनटीए की, सरकार की।
अगर 6 से 8 सेंटर्स में कोई दिक्कत है तो उसकी जांच की जिम्मेदारी हमारी है। जांच में कोई उप मुख्यमंत्री का रिश्तेदार निकले, चाहे प्रधानमंत्री का रिश्तेदार निकले और चाहे किसी का रिश्तेदार निकले, छोड़ेंगे नहीं।
अतुल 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 लोंढे पाटिल कह रहे, अतुल लोंढे पाटिल, अतुल लोंढे पाटिल कह रहे हैं उनकी सरकार होती अब तक पेपर कैंसिल कर दिया गया होता।
उनकी सरकार होती तो कितने कैंसिल कर दी, ये देखिए ना, मैं तो कह रहा हूं लीक की लिस्ट है पूरी।
बोलिए अतुल लोंढे पाटिल,
लिस्ट के बाद इन्होंने क्या किया, शिक्षा मंत्री
देखिए
बोलिए अतुल भाई,
का कोई एक स्टेटमेंट दिखाइए ना मुझे।
देखिए 2000, मैं बीच में, मैं बीच में बोला नहीं।
बोलिए अतुल भाई।